Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक। आपने अभी चर्चा में सुना होगा जोशीमठ में किस तरीके से घरों में दरार आ चुकी है और चूंकि आप जानते हैं कि उत्तराखंड एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर 2013 में त्रासदी आ चुकी है, तो वो घटना फिर से ना दोहराई जाए। 800 से अधिक घरों में दरार आ चुकी है और यहाँ के लोग जो हैं वो सड़कों पर प्रदर्शन करने के लिए आ चुके हैं। तो अब सरकार इस पर क्या कार्रवाई कर रही है, ये ये चर्चा में इतना अधिक विषय क्यों है, इसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, उत्तराखंड एक पवित्र स्थल है। आप सभी जानते हैं कि बद्रीधाम और हेमकंड हेमकंड हेमकुंड साहिब तक पहुंचने का जो अंतिम चरण है वो जोशीमठ से गुजरना पड़ता है। तो यहाँ रहने वाले लोग दहशत में हैं। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि यहाँ के घरों में अचानक क्या हो गया है, दरार आने लगी है, जिससे क्या है, यहाँ की धरती, यहाँ पर धरती से जगह मतलब जगह जगह पर क्या है, पानी निकल रहा है, लोग अपने घर छोड़कर इधर उधर भाग रहे हैं। लेकिन ऐसा संकट जोशीमठ में आया क्यों है, इसके पीछे का साइंस क्या है, इसके पीछे क्या-क्या कारण है? तो देखिए, हिमालय की तलहटी में ये बसा हुआ है, ये तो आप जानते हैं। तो तलहटी में स्थित होने के कारण जोशीमठ एक प्राचीन भूस्खलन स्थल पर उत्तराखंड का एक छोटा छोटा सा भाग है, जो कहाँ पर आता है, जो चमोली डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर आता है। पिछले कुछ दशकों में यहाँ पर बहुत अधिक निर्माण क्षेत्र निर्माण कार्य हुए हैं। आप जानते हैं कि उत्तराखंड क्या है, उत्तराखंड एक धार्मिक स्थल है, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर क्या है, पर्यटन के लिए भी काफ़ी लोग देश विदेश से आते हैं। यहाँ पर पर्यटन की गतिविधियाँ दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं। बहुत अधिक होटल्स का निर्माण हो रहा है, कहीं पार्क बनाए जा रहे हैं, कहीं पहाड़ों को काट करके टूरिज्म साइट बनाया जा रहा है। तो क्या है कि यहाँ पर प्रकृति के साथ बहुत अधिक छेड़छाड़ हुई है। 2013 में जो बाढ़ आपदा आई थी, जो बादलों का जो बादल के फटने के कारण क्या है, नदियों का जल स्तर बहुत अधिक बढ़ गया था, तो उसके कारण जो दुर्घटना हुई थी वो आपदा के रूप में आई थी। और अब ये दुर्घटना दोबारा ना हो, इसीलिए लोग सड़कों पर उतर आए हैं और विरोध कर रहे हैं। देखिए कि बताया गया है कि 800 से अधिक घरों में दरार आई है, तो 800 घरों में दरार आई, इसका मतलब आप समझ जाइए कि कितना अधिक लोगों का क्या हो सकता है, जनजीवन प्रभावित हो सकता है। अब विशेषज्ञों की टीम ने यहाँ पर जांच भी की है। एक सर्वेक्षण में ऐसा खुलासा हुआ है कि निवासियों के बीच डर जो था वो सच था, वास्तव में अपने शहर जो है वो आधार स्थल से क्या है, डूब रहा है। अब उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है, तो वो है पुष्कर सिंह धामी जी ने कहा है कि जोशीमठ के हालात पर कड़ी नज़र रखी जाएगी और जोशीमठ में होने वाली आपदा को नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा।
अभी प्रधानमंत्री मोदी जी भी इस पर क्या कर रहे हैं, संज्ञान ले रहे हैं। अब जोशीमठ कहाँ है, कहाँ स्थित है, इसकी लोकेशन देख लीजिए। तो उत्तराखंड राज्य में जो ऋषिकेश बद्रीनाथ राजमार्ग है, राष्ट्रीय राजमार्ग है, जो जिसे एन एच सेवन के अंतर्गत आता है, तो ये एक पहाड़ी पर स्थित है। यहाँ पर क्या है, यह एक पर्यटक शहर के रूप में भी जाना जाता है। और क्योंकि यह बद्रीनाथ, औली और फूलों की घाटी, आपने देखा होगा, पढ़ा होगा कि फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है, तो ये उत्तराखंड में स्थित है। और जो बहुत ही पवित्र स्थल है, हेमकुंड साहिब जाने का स्थल है, तो यहाँ पर लोगों को रात्र रात्रि में विश्राम करने की ये जगह है। तो जोशीमठ जो है सशस्त्र बलों के लिए भी काफ़ी, जो स्ट्रैटेजिक रूप से अगर देखा जाए तो काफ़ी महत्व रखता है, क्योंकि यहाँ पर सेना की छावनी भी है। तो आप देख सकते हैं कि इसकी कितनी अधिक महत्वपूर्ण भूमिका है। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि यह शहर जो है वो धौली गंगा और अलकनंदा बीच, अलकनंदा नदियों के संगम पर स्थित है। तो विष्णुप्रयाग, विष्णुप्रयाग से उच्च ढल, उच्च ढलान वाली धाराओं को पार करते हुए ये एक रिज मतलब पहाड़ी पर स्थित है। 2022 में जो रिपोर्ट आई थी उसमें बताया गया था कि जोशीमठ के जो आसपास का क्षेत्र है वहाँ पर क्या है, अत्यधिक मोटी परतों से ये ढका हुआ है। यहाँ पर क्या है, गीली मिट्टी थी, इसी पर इसका निर्माण हुआ था। और आप जानते हैं कि मिट्टी में जब पानी आ, पानी आता है तो उसमें नमी आ जाती है, जिसके कारण क्या है वो कभी भी कमज़ोर हो सकती है। जबकि जोशीमठ के डूबने की दहशत अब सुर्खियां बटोर रही है। तो ये तो बहुत पहले बता दिया गया था। और जो भूवैज्ञानिक हैं वो चेतावनी दे रहे हैं कि जीवन और संकट को ये खतरे में डालने वाली समस्या का संकेत हो रहा है। 1976 में रिपोर्ट आई थी, उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो मिश्रा आयोग बना था उन्होंने जानकारी दी थी कि जोशीमठ एक प्राचीन भूस्खलन क्षेत्र है। भूस्खलन क्षेत्र कहाँ क्या होता है, जहाँ पर क्या है कि जैसे कि ये मान लीजिए कोई पहाड़ है, तो ये पहाड़ पे क्या है, कभी ना कभी इस तरीके से क्या है कटाव हो सकता है। और भूस्खलन मतलब धरती का खिसकना या जो पहाड़ है उनका खिसकना। तो आप देखते हैं केरल में भी अभी कुछ दिन पहले चर्चा में हुआ था किस तरीके से भूस्खलन के कारण बहुत सारे मजदूरों की मौत हो गई थी। तो भूस्खलन की चेतावनी तो पहले दी गई थी, लेकिन वही है कि सरकार बहुत अधिक, इतने अधिक संवेदनशील मुद्दे हैं लेकिन उस पर तरीके से ध्यान नहीं देती, जिसका अंजाम आम लोगों को भुगतना पड़ता है। आप देख सकते हैं कि घर में किस तरीके से दरार आई है, कभी भी ये घर टूट सकता है। तो ऐसी ही स्थिति है हजारों घरों की। अब इसके डूबने के पीछे का जो साइंटिफिक रीज़न है या ज्योग्राफी है वो क्या है कि भूस्खलन के मलबे पर शहर स्थापित किया गया था और उसकी असल क्षमता कम है और वहाँ पर क्या है, घर अधिक बने हुए हैं और निर्माण कार्य जो है वो उच्च दर, उच्च तरीके से हो रहा है और उस पर क्या है।
निर्माण कार्य में वृद्धि हो रही है, वहाँ पर बहुत सारी पनबिजली परियोजनाएँ चल रही हैं, नेशनल राजमार्ग को बहुत अधिक चौड़ा किया जा रहा है, वहाँ पर बहुत सारे टनल का निर्माण किया जा रहा है, जिसके कारण क्या है, बहुत अधिक प्रेशर पड़ रहा है। तो विष्णुप्रयाग से बहने वाली धाराओं के कटाव और प्राकृतिक धाराओं के फिसलन के कारण शहर के डूबने और अन्य क्षेत्रों में क्या है, भूस्खलन के बढ़ने की बहुत अधिक संभावनाएँ हैं। अब ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो बोल्डर है या जो चट्टाने हैं वो क्या है, गीली मिट्टी उसमें शामिल है। तो जो हिमालयन जियोलॉजिकल के शोधकर्ता है उन्होंने बताया था कि 2022 के सर्वेक्षण के अनुसार आपने पढ़ा होगा कि जो ग्रेनीज चट्टानें होती हैं वो अत्यधिक अपक्षयित होती हैं। अपक्षय का मतलब होता है टूटना, तो उनमें क्या होता है, बहुत अधिक टूटने की क्षमता होती है, विशेष रूप से मानसून के दौरान। पानी से संतृप्त जो छिद्र होते हैं उनमें क्या हो जाता है, मिट्टी आ जाती है, जिसके कारण वो क्या हो जाती है, बहुत कमज़ोर हो जाती है। तो जोशीमठ के अंतर्गत भूमि और मिट्टी की एक साथ धारण करने की क्षमता कम है, खासकर जब बहुत अधिक क्या हो रहा है, वहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। तो यही कारण है कि विशेषज्ञों ने बोला था कि ऊपर की धाराओं से रिसाव देखा गया और फिर जोशीमठ की मिट्टी को ढीला कर दिया गया, तो उससे क्या होगा कि भूस्खलन बढ़ता जाएगा। तो ये कारण था। I hope आपको ये रीज़न तो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ की ज्योग्राफी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि विष्णु प्रयाग में किन नदियों का संगम होता है, धौली गंगा नदी, अलकनंदा नदी कहाँ पर स्थित है, जोशीमठ किस शहर के अंतर्गत आता है, किस जिले के अंतर्गत आता है, तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। फिर यहाँ पर 2013 में इंडिया टुडे की जो रिपोर्ट आई थी उसमें भी बोला गया था कि हिमालयन सुनामी से जो कीचड़ ने नालों को अवरुद्ध कर दिया था, जिसके कारण जो क्षेत्र का है वो कटाव होने लगा, और ऋषिगंगा बाढ़ की आपदा ने भी क्या की कर, कर दिया था, इस स्थिति को खराब कर दिया था। अब ये तो हमने प्रॉब्लम की बात करी, लेकिन किसी भी समस्या का समाधान जब तक हम डिस्कस नहीं कर लेते तब तक वो समस्या कंप्लीट नहीं होने वाली, मतलब उस समस्या का सोल्यूशन नहीं मिलने वाला है। तो विशेषज्ञों ने बताया है कि विकास और पनबिजली जो परियोजनाएँ वहाँ पर चल रही हैं उनको पूरी तरीके से बंद करने की सलाह दी है, लेकिन तत्काल आवश्यकता ये है कि सबसे पहली जो बचाव कार्य किया जा रहा है वो मेरे अकॉर्डिंग भी यही होना चाहिए कि वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं उन दरार वाले मकानों में उनको स्थानांतरित करके किसी सेफ जगह पर पहुँचा पहुँचाया जाना चाहिए, और उनकी जो एक तरीके से जो जीविकोपार्जन है उसके लिए भी क्या करना चाहिए, उनको कुछ भत्ता देना चाहिए। तो जो स्थानांतरण की प्रक्रिया है वो सेफ तरीके से हो, और उसके बाद एक प्रॉपर सोल्यूशन, एक रूपरेखा बनानी चाहिए कि उस क्षेत्र को सेंसिटिव जोन घोषित किया जाए, वहाँ पर किसी भी प्रकार का कंस्ट्रक्शन ना किया जाए, तभी हम क्या कर सकते हैं, इसको सुरक्षित कर सकते हैं। और प्रॉपर तरीके से ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए कि अगर बाढ़ आती है, मलबा आता है तो किस तरीके से पानी की निकासी हो सकती है, वरना एक छोटी सी लापरवाही बहुत अधिक खतरनाक हो सकती है। एक बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है, इस पर लोगों को, सरकार को एकजुट होकर कार्य करना आवश्यक है। तो I hope आपको ये जो मुद्दा है वो कम्प्लीटली समझ में आ गया होगा। आपके विचार क्या हैं, किस तरीके से सरकार को इनोवेटिव तरीके से कदम उठाना चाहिए, लोगों की भावनाओं को समझना चाहिए, उनकी तकलीफ़ों को समझना चाहिए। तो ये मुद्दा था, मुझे लगा आप लोगों के साथ ये डिस्कस करना चाहिए, काफ़ी चर्चागत मुद्दा है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आ आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe. Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।